फाइनली गहना को समझ आ गया है कि उनकी लाइफ की सिचुएशन कुछ ऐसी हो गई है कि उन्होंने जाकर बैल को बोला आ बैल मुझे मार बलकि बैल वस नॉट इवन इंट्रिस्टेड कि वो उनको सींग समारे लेकिन वो जाके खड़ी हो गई कि हेलो मैं यहां हूँ आओ मा बेशब्मी बेहा सब देख चुकी थी बाद्गी में जब आप चानती है कि आपकी वीटी को ऐसा रोग है तो इसना ख्याड के लिए लगनी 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 गहना ने सच में मुसीबत मोल ली है अपने ही ससराल में वो अपनी बेहन और मा को ले आई है अब जब से ये दोनों आए हैं कोई ने कोई हरकत ऐसी करते हैं कि हर किसी को इन दोनों पर शक होता है वैसे शक तो गहना को भी होता है लेकिन वो इगनोर कर देती है अब गहना तो है ही ऐसी लेकिन गहना की सासुमा वो तो बहुत ही तेज है वो पहले दिन ही समझ गई थी के स्वरा एक नौटंग की बाज लड़की है अब स्वरा के सासाथ उसकी मा भी वैसी ही है अब स्वरा की बुरी नजर अपने ही जीजाजी पर है अपने जीजाजी के करीब आने के लिए वो किसी भी हद तक जा सकती है अब देखिये वो अनंद के कमरे में जा रही थी और जब पकड़ी गई तो मा ने बहाना कर दिया कि इसे तो नीन में चलने की आदत है जब आप जानती है किया आपकी वीटी को ऐसा रोग है तो इसना ख्यार तो नहीं आती है ऐसे ही उड़कर किसी के भी कमरे में चली जाती है इससे पहले भी इस वरा की गलतियों पर परदा डाल दिया करती थी उसकी मा अब इस बार भी जूट बोलकर बच गए मा और बेटी लेकिन कब तक बचेंगे यह देखिए हमें तो यह लगता है अगर इस ट्रैक की ट्यार पी आगे तब तो इनका ट्रैक लंबा चलेगा और अगर नहीं आई ना तो फिर इनको एक ही हफते में रफार दफा कर देंगे ABP News आपको रखे आगे